Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan और इस वीडियो में आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Hindi Vyakran. ये सारी क्लासेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस वीडियो में हम देखेंगे भाषा, बोली, लिपि और व्याकरण। Hindi Vyakran में ये सब चीज़ें हम लोग देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि भाषा क्या होती है। देखिए, हम लोग, मैं आपसे बात कर रही हूँ, ये एक भाषा है। अगर अभी मैं हिंदी में बात कर रही हूँ, किसी और लैंग्वेज में बात करती तो वो किसी और लैंग्वेज की भाषा होती। पर भाषा को सीखने के लिए हमें कुछ व्याकरण की ज़रूरत होती है, तभी तो हम अपने मैसेज को कन्वे कर पाएंगे, ताकि दूसरे को भी समझ पाएँ, एक दूसरे को हम समझ पाएँ, है ना। तो इसलिए हम लोगों को ग्रामर के या फिर व्याकरण के कुछ रूल्स समझने पड़ते हैं। तो भाषा की अगर हम लोग डेफिनेशन देखें तो भाषा शब्द भाष धातु से बना है। इसका अर्थ है बोलना। मनुष्य जिन ध्वनियों को बोलकर अपनी बात कहता है उसे भाषा कहते हैं। इस प्रकार कहा जा सकता है कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर, लिखकर, पढ़कर व सुनकर अपने मन के विचारों तथा भावों का आदान प्रदान करता है। तो भाषा क्या है भाई? हम बोलकर, लिखकर अपने मैसेज को कन्वे करते हैं, हम अपनी बात दूसरे को समझाने की कोशिश करते हैं, वही भाषा है। अब भाषा के कई रूप होते हैं। तो भाषा का प्रयोग हम मुख्यतः बोलकर तथा लिखकर करते हैं। इस प्रकार प्रयोग के आधार पर भाषा के दो रूप होते हैं, एक होता है मौखिक बोल करके और एक होता है लिखित। मौखिक देखिए आप सुन रहे हैं, मैं बोल रही हूँ, लिखित ये जो आपको लिखा हुआ दिख रहा है, है ना। अब मौखिक भा, मौखिक भाषा क्या होती है? मौखिक भाषा, है ना, मौखिक का अर्थ होता है मुख से निकली हुई। जब हम बोलकर और सुनकर अपने विचार एक दूसरे तक पहुंचाते हैं तो यह भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। जब हम बोलते हैं या सुनते हैं और अपनी बात को कन्वे करने की कोशिश करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं कि ये मौखिक भाषा है। लिखित भाषा जो चीज़ लिखा हुआ होता है, पढ़कर हम समझते हैं, वो लिखित भाषा होती है। जब लिखा हुआ, जब मनुष्य अपने मन के भावों को लिखकर और पढ़कर व्यक्त करता है तो वह भाषा का लिखित रूप होता है। भाषा का मूल रूप मौखिक होता है, इसे सीखना नहीं पड़ता, हम लोग बचपन में सुनते सुनते सीख ही जाते हैं। मातृभाषा, भाषा का वह रूप जिसे बालक सबसे पहले अपने परिवार में रहकर सीखता है वह मातृभाषा कहलाती है। तो जिस भाषा को हम बचपन से सीख रहे हैं, हमारे पेरेंट्स बोलते हैं, हम बचपन से सुन रहे हैं, हमारे आसपास के लोग बोलते हैं, है ना, घर में सब लोग जिस भाषा का इस्तेमाल कर रहे होते हैं वही हमारी मातृभाषा होती है। हिंदी भाषा की, हिंदी भाषा राजभाषा है भारत की, ठीक है। 14 सितंबर 1949 को भारत सरकार ने हिंदी को राजभाषा घोषित किया। भारतीय संविधान में 22 भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है। वे इस प्रकार हैं, 22 भाषाएं हैं जो हमारी राजभाषाएं हैं, है ना, मान्यता जिनको मतलब 22 भाषाओं को मान्यता प्रदान की है हमारे संविधान ने, जिसमें से हिंदी, असमिया, बंगाली, गुजराती, बोडो, डोगरी, कन्नड़, ये सारी की सारी इसमें भाषाएं हैं। राजभाषा, राजभाषा का अगर हम लोग संधि विच्छेद करें तो राज प्लस भाषा यानी कामकाज की भाषा, वह भाषा जिसका प्रयोग देश के कार्यालयों में कामकाज के लिए किया जाता है उसको राजभाषा कहा जाता है। राजभाषा और राष्ट्रभाषा में अंतर होता है। राष्ट्रभाषा नहीं है हिंदी हमारी राजभाषा, ठीक है, ओके। बोली जाने वाली स्क्रिप्ट क्या होता है, जो चीज़ लिखी हो जाती है ना, बोली जाने वाली हर ध्वनि को लिखने के लिए कुछ चिन्ह चिन्हित किए गए हैं। इन्हीं चिन्हों के लिखने के तरीके को हम लोग Lipi कहते हैं। तो जैसे कि हिंदी देवनागरी Lipi में लिखी जाती है, तो जिस तरीके से हम जो चीज़ हम लोग बोल रहे हैं उसको हम लोग कुछ चिन्हों की सहायता से लिखने की भी कोशिश करते हैं। तो जो चीज़ हम बोल रहे हैं उसको कुछ चिन्हों की हेल्प से हम लिखने की कोशिश करते हैं। उन चिन्हों को जब हम लोग लिख देते हैं बस उसी को ही हम लोग Lipi कहते हैं। कुछ प्रमुख लिपियों लिपियाँ हैं। Lipi, भाषा Lipi जैसे कि गुरुमुखी, पंजाबी, देवनागरी, हिंदी, संस्कृत, मराठी, तमिल, ये सारी की सारी लिपियाँ हैं। तो देवनागरी, देवनागरी Lipi में क्या-क्या लिखा जाता है? हिंदी, संस्कृत, मराठी, बोडो, संथाली, कोंकणी, ये देवनागरी Lipi में लिखी जाती हैं। उर्दू लिखी जाती है फारसी में, कश्मीरी शारदा में, रोमन फ्रांसीसी में, बोडो देवनागरी है ना, इस तरीके से अलग-अलग देवनाग लिपियां हैं जिनमें भाषाओं को लिखा जाता है। हिंदी की क्या है? देवनागरी Lipi. भाषा, हिंदी भाषा का प्रयोग। भारत में हिंदी भाषा का प्रयोग तीन रूपों में किया जा रहा है। राजभाषा के रूप में कहाँ कहाँ पर किया जा रहा है? उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तरांचल, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड, हरियाणा, हिमाचल, दिल्ली। यहाँ पर हिंदी बोली जाती है और लिखी जाती है। द्वितीय भाषा मतलब द्वितीय भाषा के रूप में इन राज्यों में, और संपर्क भाषा के रूप में दक्षिणी राज्यों में, है ना। बाकी सारे हम लोग पूरे देश में अगर जाएँ ना तो हिंदी और इंग्लिश का मिक्स चला करके हम अपना मैसेज कन्वे कर देते हैं। बोली क्या होती है? सीमित क्षेत्रों में बोली जाने वाली भाषा के रूप को बोली कहा जाता है, यानी स्थानीय व्यवहार में अल्प विकसित रूप में प्रयोग होने वाली भाषा बोली कहलाती है। बोली का कोई लिखित रूप नहीं होता। तो कहते हैं ना ये तो भाई बोली है, मतलब एक सब पार्ट हो जाता है, उसका कोई लिखित कोई आ, उसकी Lipi नहीं होती। जो लोकल लैंग्वेजेस होती हैं उनको हम लोग बोली बोलते हैं। हिंदी की बोलियाँ जैसे कि काफ़ी सारी हैं, ब्रज, खड़ी बोली, हरियाणवी, बुंदेलखंडी, कन्नौजी, है ना, अवधी, और बहुत सारी हैं, गढ़वाली, कुमाऊनी, बीजापुर, गोलकोंडा, भोजपुरी, इसमें मेवाड़ी, अलग-अलग ये हिंदी की बोलियाँ हैं। ये हिंदी जैसी होती है, बस कुछ शब्द इनके काफ़ी अलग हो जाते हैं।
व्याकरण क्या होता है? जो शास्त्र हमें वर्णों, शब्दों और वाक्यों के शुद्ध प्रयोग की जानकारी देता है वह व्याकरण कहलाता है। मतलब किस तरीके से हम शब्दों को साफ रूप में बोल सकते हैं और लिख सकते हैं, वही व्याकरण होता है। अब व्याकरण के काफ़ी सारे अंग होते हैं। व्याकरण के मिली चार अंग हैं, वर्ण विचार, शब्द विचार, पद विचार और वाक्य विचार। तो ये सब भी हम लोग देखेंगे आगे। तो इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखते हैं, आगे हम लोग व्याकरण के अंगों के बारे में और बाकी चीज़ों के बारे में देखेंगे। अच्छा लगा है वीडियो तो ज़रूर लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। Thank you. अभी हम लोगों ने सिर्फ शॉर्ट में देखा है, आगे हम लोग धीरे-धीरे करके पूरा एक्सपैंड इस पे रिलेटेड क्वेश्चंस भी करेंगे, सब कुछ अच्छे से करेंगे। अच्छा लगा है सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। Thank you.